अपनी शादी को सफल बनाने के लिए एक लड़की जो काम कर रही है उसकी चर्चा सभी तरफ है कि शादी को सफल बनाने के लिए इस तरह का कदम किसी ने उठाया भी नहीं, और अगर कोई ऐसा उठाना चाहेगा कदम तो उसे उसका पति या होने वाला पति अलाउ भी नहीं करेगा। इस लड़की को अपने इस काम में ना सिर्फ फैमिली का सपोर्ट मिला है बल्कि पति का भी सपोर्ट मिल गया है। ये लड़की शादी से पहले अपने Ex Boyfriend से मिल रही है। ये लड़की अब उन लड़कों को ढूंढने में लगी है जिनके साथ एक टाइम पर इस लड़की के रिश्ते थे और सभी से मुलाकात कर रही है शादी से पहले। इसमें पांच लड़के शामिल हैं जिनके साथ इस लड़की का रिलेशनशिप रहा, किसी के साथ आठ महीने का, किसी के साथ दो साल का, किसी के साथ तीन साल का, तो किसी के साथ सीरियस रिलेशनशिप भी था। जब इस लड़की से पूछा गया कि आखिर शादी से पहले वो ये काम क्यों कर रही है, तो लड़की का कहना है कि वो अपनी शादी को सफल बनाना चाहती है, इसीलिए वो अपने Ex Boyfriend से मिल रही है। इन एक्सेस से मिलने के पीछे रीज़न ये है कि इनसे मिलकर ये लड़की अपने बारे में जानना चाहती है कि उस रिलेशन के दौरान ऐसा क्या हुआ था कि हमारा रिश्ता टूटा था, क्या उसमें गलती मेरी थी, अगर गलती मेरी थी तो मैंने वो क्या गलती की थी जिस कारण ये रिश्ता टूटा, ताकि ये गलती मैं अपनी शादी के दौरान नहीं कर पाऊँ। और इसीलिए ये लड़की एक एक करके अपने पांचों बॉयफ्रेंड से मिलकर अपनी गलतियां पता कर रही है और उन गलतियों पर ये काम करेंगी, उसके बाद ही शादी करेगी। इसका कहना है कि फाइनली अब तैंतीस साल की उम्र में जब ये शादी करने जा रही है तो ये नहीं चाहती कि अपनी पिछली गलतियां इस रिलेशनशिप में भी ये दोहराए और इनकी शादीशुदा ज़िंदगी में कोई तकलीफ आए, इसीलिए अपनी गलतियां इन्हें अपने बॉयफ्रेंड से अच्छा और कौन बता सकता है, इसीलिए ये अपने Ex Boyfriend से मिल रही हैं। इस लड़की का नाम एमी है जिसकी उम्र तैंतीस साल की हो गई है। एमी ने बताया कि सोलह साल की उम्र में उनका पहला रिश्ता था और उसके बाद चार और रिश्ते रहे और इन सभी बॉयफ्रेंड से वो मिलकर अपने आप को ठीक करने की कोशिश कर रही है। एमी का पति बयालीस साल का है, वो एक म्यूजिशियन है। एमी कहती है कि उसका पति उसके ड्रामों पर रिएक्ट नहीं करता, खुद को शांत रखता है, इसीलिए जब पति इतना अच्छा है तो वो भी कोशिश करेगी कि वो अपने आप को शांत रखे और अब होने वाले पति के सामने वो ड्रामे ना करे, इसीलिए इसके लिए वो अपने बर्ताव पर काम कर रही है। भला आपको क्या लगता है जो तरीका एमी अपना रही है अपने शादीशुदा ज़िंदगी को सक्सेसफुल बनाने के लिए, क्या ये तरीका सही है? कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।